युक्रेन के बहतरीन माने जाने वाले लेपर्ट टैंक की लूटिया भी अब रूस की नई मिसाइल कॉर्णेट ने ही डुबाई है पुतिन को अब तक अपने सबसे नामी गिरामी मिसाइलों से जो कामियापी नहीं मिल रही थी वो कॉर्णेट से हासिल हो रही है ये जब मैदान में होता है तो रूस को सुखोई उडाने की ज़रूरत नहीं पड़ती ये जब ट्यूटी पर तैनाव होता है तो रूस को हाइपरसोनिक मेजाइनों की तैनाथी नहीं करनी पड़ती ये जब चलती है तो दुश्पन का दिल दहल जाता है इसकी रफ्ता, इसकी सठीक्ता से यूक्रेन ने जाए पुतिन के इस नए हदियार का नाम है कॉर्णेट मिसाय पुतिन ने लॉंच किया जैलंस्की का कार यूक्रेन के टैंकों का संभार रखा गया दुश्मन को चक्मा देने में उस्ता रेंज में आने पर सब धुआ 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 और राख पुतिन ने गोदाम से निकाल दिया सबसे नया हदियार इस मिसायल की ख्षमता का सबसे ताजा उधार माना जा रहा है यूक्रेन के तोपों की दबाई कॉर्नेट एंटी टैंक मिसायल ने हाल में ही जर्मनी की लेपर टैंक और अमेरिका की ब्रैटली इंफेंट्री वाइटिंग विकल को नश्ट कर अपनी ताकत दिखाई है रूस की सेना के जनरल मान रहे हैं कि कॉर्नेट मिसायल जलन्सकी के टैंकों पर कहर बन कर तूट रही है इस मिसायल की डीटेल आपको दिखाएं उससे पहले एक एंटी टैंक मिसायल अमेरिका वाली जैबनिल को देख लीजिए ये एंटी टैंक हधियार रूसी आक्रमर से खलाब योगरेन के प्रतियोद का सबसे बड़ा प्रतिक बन चुका है और अब तक रूस का भारी नुकसान कर चुका है इस हधियार ने कैसे योगरेन को साहरा दिया उसकी टीटेल आगे त्विल्हाल तो पुतिन की मिसायल कॉर्णेट की टीचेल रूस की सेना ने इन देनों पूरवी योगरेन के डॉनस्ट में टैंक हंटर टीमों को तैनात किया है ये टीमें अपने साथ कॉर्णेट पॉर्टेबल एंटी टैंक मिसायल लॉंचरों को लेकर भूम रही है इनका काम योगरेन की सेना के टैंकों और बखतरबंद गाड़ियों का शिकार करना है कॉर्णेट एंटी टैंक मिसायल किसी भी आर्मर को भेदने में सक्षम है इस सीमा के भीतर ये एंटी टैंक मिसायल किसी भी बखतरबंद वाहन टैंक या इनफेंट्री फाइटिंग वेकल को नश्ट कर सकती है कॉर्णेट एंटी टैंक मिसायल में लगे वरहेड बारसो मिलिमीटर मोटे टैंक कबच को आसानी से छेट सकते हैं वर्तमान में दुनिया के अधिकतर टैंकों के आर्मर प्लेट लगभग इतने ही मोटे हैं इसे आम तोर पर किसी वाहन पर दैनात किया जा सकता है कॉर्णेट मिसायलों को आधुनिक टैंकों में लगे एक्स्प्लोसिव रियक्टर आर्मर को भेदने के लिए डिज़ाइन किया गया है यह दुश्मन के एक्टिव प्रोटेक्शन सिस्टम को चक्मा देने में सक्षम है कॉर्नेट मिसाइलों का इस्तिमाल टैंकों का शिकार करने के अलावा एमारतों और दुश्मनों की खेले बंदी को नश्ट करने के लिए भी किया जा सकता है पोतिन में हमले की शुरुआत से ही मिसाइलों का इस्तिमाल नंबर बन पर रखा है और दूसरे नंबर पर है टैंकों की ताकत का प्रदर्शा दुनिया में टैंकों के मामले में रूस, संख्छा और ताकत दोनों में नंबर वन है लेकिन यूकरेन के मैदान में ZABOYN मिसाइनों ने रूस के D-72 टैंकों को जिस तरह से रौंदा उसने रूस की टैंक इंजिनिरिंग पर सवाल खड़े करती है जबकि ठीक इसी वक्त हलकी कंदे पर धोने वाली अमेरिका की जैबलिन ने कमाल कर दिया कॉर्नेट अब आक्शन में है तो इसकी तुलना जैबलिन मिसाइल से होनी ही है जैबलिन मिसाइल दुनिया के सबसे मजबूत और आधुनिक टैंकों को भी उड़ा सकती है ये मिसाइल दो बार में अपने टार्गेट को द्वस्त करती है पहली बार में मिसाइल टैंक के संपर्क में आते ही ब्लास्ट हो जाती है जिसके बाद ये और अधिक शक्ती के साथ कबच को भीदने का काम करती है इस मिसाइल के रेंज पच्छे सो मीटर होती है जो किसी आवमट बेकर, टैंक और बंकरों को उड़ाने में सक्षम होती है जैबलिन मिसाइले मैन पोटेबल हैं जिन्हें योकरेन के सैने कंधों पर रखकर फायर कर सकते हैं जबकि दूसरे एंटी टैंक सेस्टम को इस्तिमाल करने के लिए ट्राइपॉट की ज़रूरत पड़ती है रूस जिस तरह से युद्ध लड़ा है उससे नार रूस के गोदामों के हथियार से खाली होने की बात अफवाज साबित होती देख रही है पक्नूद के फ्रंट से जिस तरह से वैकनर आर्मी चीफ की पुतिन से हथियार देने की मांग के खबर आई उससे लगाती जेलंस्की के काउंटर अजाक के वक्त कहीं रूस के हथियार कम ना पड़ जाएं लेकिन यहां तो मामला बिलकुल उल्टा देख रहा है रूस लगातार नए-नए हथियार लॉंच कर रहा है यह उक्रेन के नए-नए इलाकों में हमला कर रहा है तो कि धर पकुपकी को अधियार को तो बोल्टा आस्ट बालेंगा तो नहीं एक उसका नहीं को ग्यार जाएंगा रहा दोन के यहां तो फस्क्राइब को एक मस्ट बोल्याओ तो एक मास बांशने का रहा है तुरक्षा पंते खड़े करती है। इन टैंकों को तबाह करने के लिए पुतिन रोन हमले का सहारा ले रहे हैं। मिसाइले गिरा रहे हैं। लेकिन उन सब में सबीज नतीजा दे रही है ये पोर्टेवल कॉर्नेट मिसाइल। योक्रेन इस स्वक्त जवाबी हमले के अभिया बना सकती है। इससे दोनों ये दिशाओं में रूस की सप्लाई लाइम टूट जाएगी। हना कि रूस की सेना ने भी इस इलाके में जबरदस्त मूर्चे बंदी कर रखी है। यहां रूस के सैनिकों ने कई रक्षा बंगतिया और यहां तक की बड़ी-बड़ी खंदकें भी बना रखी है। इस पीच योकरेन के पूर्दी शेहर बखमूत पर कबसे की लड़ाई इस युद्ध का सबसे लंबा और खुनी संघर्ष साबित हुआ है। योकरेन के राश्रपती जैलन्स की बखमूत को योकरेन के कौमी मनोबल का खिला कहते हैं। अगर योकरेन की सेना बखमूत पर दोबारा खपचा कर पाने में काम्याब रहती है तो इससे सामरिक ग्रूप से एहम पूपासना, होरलिव का और अवदीरकास शेहरों पर रूस की रक्षापंतियां भस्त हो जाएंगी। जैलेंस्की के इस प्लान पर अमल को रोकने के लिए पुतिन के बास जो सबसे कारगर हथियार है रूस उसका इस्तिमाल कर रहा है। एक दिन पहले ही चीन से आई युद्धक ट्रक के तस्वीरें सामने आई हैं। जिसे पुतिन ने चेचन कमांडर और रूस के जनरल रमजान कादिरफ को सौपी है। आए जिसे बाते की रहना खुतिन के बाते के उस्तिस पारी रहा हैं। वसल्न के बाते की लिए लूसका व्हाम पहाँ है कि बाते के लोगरा हैं। हथियारों की जंग का आखिरी अर्थियाय लिखेंगे लिहाज़ा पुतिन के पास पश्रमी देशों से योक्रेन बेजे जा रहे हथियारों की पूरी फेरस्ट मौचूद है राश्षपति पुतिन نے बताया कि मान लेकी अमेरिका हमारी जानकारी के मताबिक हर महीने 14 000 से 15 000 गोले का उत्पादन करता है हमारे अनुमान के मताबिक योक्रेनी सेना दुश्पनी में प्रते दिन 5 000 गोले तक का इस्तिमाल करती है एसे में इतनी डिलेवरी कितने दिनों में होगी और युक्रेन उतने गोलों से कितने दिनों तक यूद लड़ पाएगा इस सवाल का जवाब नाटो के बास हो सकता है क्योंकि नाटो ने जिस दिन युक्रेन को हतियार देना बंद किया उसके अगले दिन जैलन्स की सेरेंडर करते नजर आएंगे लेकिन फिलार ऐसा द्रिश्य नहीं है इशन की उद्जारी है इसकंदर कलिपर किंजर ओनिक्स रूस अब तक योक्रेन के खिलाफ हैं बड़ी बड़ी मिसाइलों का इस्तेमाल कर चुका है लेकिन मंचाहा परिडाम नहीं निकला इसका एक कारण तो योक्रेन में तैनात एंटी एर डिफेंस सिस्टम है और दूसरा कारण है योक्रेन की जबावी हमले की तैयारी का होना यहां ये भी जानना बहुत बिल्चस्प है कि योक्रेन रूस के मिसाइल हमले को ट्रैक करने में भी काम्याब हो रहा है ऐसे में महंगी से महंगी फुतिन की मिसाइल योक्रेन के एक ट्रैंक को बरबाद करने में खर्च हो जाती है और कई बार तो टार्गट तक चूप जाती है लेकिन कॉर्णेट से अब ऐसा नहीं होगा ये जब भी चलेगी दुश्पन की मौत मिश्चित है